तो स्वागत है भाई सभी का नए नए व्लोग में I hope कल का व्लोग देखा होगा और मजा भी आया होगा और आज भाई कह सकते हैं इस सेमेस्टर में पहली बार हम क्लास में जाकर ML1 का लेक्चर एटेंड करेंगे हाला कि इससे पहले भी दो लेक्चर हुए ML1 के लेकिन तब हम बढ़िया वर्चा की बोचारे हो रहे हैं भाई एकदम तो चाता तो अपने साथ है पैसे भाई चाता का भी एक साइट से डंडा थोड़ा निकला हुआ है पर मैनेज हो ही जाएगा लगता है क्योंकि वर्चा तो भाई ठिक ठाक हो रही है सुबहे से यह देखो तो अल्मो उनिफिट भी दिखता हुआ चलते हैं अंदर थोड़ी ठंडी हवा तो चल रही है तो अपना अंदर तो आ जुग है भाई यह अपना योगा रूम भाई देखो यहां लिखा भी हुआ है समान रख देते भाई पहले तो यहां पर इसको ज़रा लॉग भी कर देते हैं हो ग यह देखो भाई अभी भी वर्शा तो हो रही है वैसे ठीक रोड क्रॉस कर लेते हैं इससे पहले गाड़ी आए भाई और दस बच के चार मिनट के आसपास का समय हो रहा है और दस पैतालेस पे भाई हमारा लेक्चर शुरू होना है तो रूम पे चलते हैं तो यहां पे एक कहानी व्लाग में बात करेंगे तो रूम पे अपना आ चुक हैं सोच रहा है सबसे पहले तयार हो जाते हैं तो यहां से भाई बढ़िया नजारा आता हुआ एकदम घीली-गी जमी भी दिखती हुई थोड़ा यहां बाई शेच है तो यहां से चलते हैं आगे आगे तो यह से निकाला थैब और सामने बिल्डिंग 46 दिखती हुई चलते हैं अपना अंदर आटा था यहाँ से आगए जाके लेफ्ट यहां पर अंदर चलते हैं तो लेक्चर दर बैट तो हो गया है और यहां मारे समने मुंसिर भाई भी तिक्त तो लेक्चर एटेंड कर लेते हैं इसक 45 to 11 45 और 15 मिनिट का ब्रेक दिया फिर लेक्चर कंटिनी होगा एंड वी है वार फ्रेंड अली रजा एज वेल तो ब्रेक खतम भाई लेक्चर एटेंड करते हैं और फिर बात करते हैं वही फाइनली अवरा लेक्चर तो ओवर हो चुका है चलते हैं वही अपना बिल्डिंग 46 के बाहर पहले थोड़ी थोड़ी फूंदा बंदी तो हो रही है इस वक्त और लगवग एक बीस के आसपस भाई हमारा लेक्चर खतम हुआ जैसे बताए बीच में पंदरा बिरनेंट का ब्रेक मिला था और अभी सोच रहे हैं कि मैंसा जाते हैं लंच करने यह तो अपनी मै इक्साइस क्लास है और यह वहाई मैंसा के भाहर भी आ चुके हैं और वापिस अपना बीडिंग 46 जा रहे हैं जिस रूम में अपना लेक्चर हुआ था न उसी रूम में अभी अपनी अक्सैस क्लास है 2 बजे से हाला कि दो बच के तीन मिनाट हो रहा है अभी मेंसा में भी ठीक टाक लाइन लगे थी तो खाना निपटा है और अब जाके एक्साइज सेशन एटेंड करते हैं यह देख वाई बिल्डिंग 46 के अंदर का कुछ खाना खाके भी ठीक ठाक एनर्जी थो थोड़ी आ गई है और अपने इस एक्जेट के पास ही अपना लेक्चर रूम 110 जिसमें अभी हम दुबारा जा रहे हैं तो सेशन एटेंड कर लेते हैं बाई चलके तो भाई हमारा एक्साइज सेशन तो खतम हो चुका है अब देखो इ अब चलते हैं यहां से बाहर निकल के बाई देखो अपना रूम 110 यहां पर आ चुके हैं चलके कोफी भी ले लेते हैं यह देखो बाई यहां से चलो बंतो रही है और आपना जो क्लास है वो चला जैसे देखा होगा 10-45 से अब बाई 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 आ पीछे देखो मस्त पीओ और यह नजारा देखते रहा अपनी बिल्डिंग 47 और यहां ग्रीनरी का तो हम सोच रहे हैं हम भी अपना रूम पे चलते हैं यहां से तो वैसे बिल्डिंग 46 के अंदर से ही जा सकते हैं यह देखो और इस से बाई अपना बाहर तो आ चुके हैं चाता भी निकाल ले और यही नजारा देखते देखते भाई और अपने ब्रिज के रस्ते से पहुशते हैं स्टुडेंट डॉंग और यह देखो यहां बाई ऐसे पोस्टर भी कह सकते हैं लगा हुआ है अपना जो कंपनी का फेयर होने वाला है थोड़े समय में तो फाइनले हम अपना रूम प ठीक ठाक ठीक ठाक रोशनी भी आ रही है बाहर से और अगर थोड़ा बताया जाए आज के MLK लेक्चर के बारे में हमारा कैसा एक्सपीरेंस रहा क्योंकि फरस्टाइम ही इन पर्सन जाके अटेंड के इस सेमेस्टर में तो भाई जब लेक्चर शुरू हुआ तो थोड़ा तो उसको पूछने का टाइम भी मिली रहा था और उसका जाब भी वो देही रहते तो उन्होंने ट्राइ किया कि आज के लेक्चर का जो टॉपिक है वो निपड जाए और एक चीज जो मुझे लगी कि भाई जैसे पिछले लेक्चर अगर देख लो क्योंकि उससे भी थोड जैसे अपना लेक्चर हुआ राइट उसी दिन अपना एक्साइज क्लास भी हुआ और उस एक्साइज क्लास में जो मैट से जो कोशन एक्साइज शीट के वह भी सौल करा रहे थे तो वहां पे जो ट्यूटर कह सकते हैं उन्होंने क्या कि जो वन बाई वन कोश्चन से वो बोर्ड में आके solve भी कर सकते हैं तो जैसे एक जना था वो भाई उसने उसके पीछे की जो मैट्स तीया equation कोई प्रूफ था वो भी जाके बोर्ड में solve किया था तो मुझे लगा इससे थोड़ा फाइदा रहता है कि पता रहता है कि लोग अलग-अलग किस अप्रोफ से question को solve कर रहे हैं क्योंकि उन्होंने अपना एक अभी तो वर्क करना ही है और भाई revise तो करना ही है ताकि जो concepts है वो और समझ सके तो बड़ी experience तो आपना भाई class में जाके अपना exercise session अटेंड करके और एक चीज़ यह भी मैंने information पता लगती रहती है तो सही तो वर्क करना भाई अपने उपर ही रहता है और अगर बाहर देखें तो वर्क कुछ इस तरीके का मौसम हो रहा है इस वक्त अवाज आर योगी बारिश की भी अवाई हम जड़ा अपना बर लिनर चलते हैं वर्शा हो रही है इसलिए हम छाता एक दम तो सही ये इस मौसम में गर्म गर्म अपना डोनर भी हो जाए तो अपना बड़नर और भी पहुझ गए है तो इसे बढ़ गा रया के भी चself वर्क करता। तो चलते हैं भाई अपना रूम पे लाइटे भी थोड़ी कहा गई चालू हो चुकी है और हम अपना भाई रूम पे भी आज चुके तो I hope हमारे साथ आज का पूरा व्लॉग देखके मजाया होगा तो आज के व्लॉग का अंतरसमापन करते हैं सभी का दन्यवाद करते हुए बाकी तो पता ही है लाइक कमेंट से सब्स्राइब करते हैं लगता नहीं बाई बाई चाओ चाओ नबस्ते चलो नए दिन नए व्लॉग में मिलते हैं और अलालग प्लेइलिस में जाके अपने इंटरस के हिसाब से वीडियोज देखी सकते हो और कल हमारा उनीफिट में एपांवेंट भी है तो कल बात करते हैं बाई बाई बाई